अस्सलाम o alaikum dosto, कैसे हैं आप सब। मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets। अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, बड़े बड़े रेस्टोरेंट्स में जो बहुत बहुत एक्सपेंसिव डिशेस मिलती हैं, मैं आपको बहुत ही कम पैसों में घर पे बनाना सिखाऊंगा और इंशाअल्लाह उन रेस्टोरेंट से ज़्यादा अच्छा फ्लेवर होगा, ज़्यादा अच्छी खूबसूरती होगी और ज़्यादा अच्छा टेस्ट होगा। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे हमने आलू की कटिंग के ऊपर थोड़ा सा फोकस करना है क्योंकि ये हमारी Recipe को बहुत ज़्यादा खूबसूरती देगी कटिंग, ठीक है। तो ये देखें, आलू को छील लेने के बाद आपने इस तरह से स्लाइसेस में इसको काट लेना है। उसके बाद हमने इस तरह से इसको डाइस फॉर्म में ले आना है। ये देखिए आप, बिल्कुल इस तरह से आपने इसको चकोर में काट लेना है। ये देखें, बहुत आसानी से कट जाएगा। अब आपने क्या करना है, खूबसूरत सा एक पैन लेना है, उसमें आपने लेना है ढेर सारा पानी, फ्लेम को हाई कर देना है। आलूओं को इसमें हम ऐड कर देंगे। दो चीज़ें यहाँ पे जाएंगी, हाफ टी स्पून नमक और थोड़ा सा इसमें हम जर्दा कलर ऐड कर देंगे। इससे बहुत ही यूनिक लुक आएगी और पता ही नहीं चलेगा ये आलू है, चिकन है या क्या है, ठीक है। चलें जी, अब हमने क्या करना है, अच्छे से इसको बॉयल कर लेना है और इस तरह से हम इसको चेक कर लेंगे। और ये देखिए कलर भी माशाल्लाह से अच्छा आ गया, इसको उतार लेंगे। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब ये बहुत अहम चीज़ है, आपने ढेर सारा पानी लेना है चावलों को बॉयल करने के लिए और कभी भी ठंडे पानी में चावल ऐड नहीं किए जाते, वरना वो, अम, हलवा बन जाते हैं। बिल्कुल अच्छे से जब इसको, अ, बॉयल आ जाएगा तब इसके अंदर हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। याद रखिएगा ये बिरयानी वाले चावल नहीं है तो मसाले इसमें थोड़े कम ही जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे नमक इसमें ऐड कर देंगे तकरीबन डेढ़ टीस्पून के करीब, ठीक हो गया। दूसरी चीज़ इसमें जाएगी ऑयल, एक से डेढ़ टेबल स्पून ऑयल ऐड करेंगे। और सिरका यहाँ पे बहुत अहम होता है। सिरके से क्या होता है, जो चावल होते हैं वो निखरे निखरे बनते हैं और चावलों का कलर भी बहुत वाइट आता है, ठीक है। तो इस सिरका इसमें एक से डेढ़ टेबल स्पून ऐड करेंगे और इसी फ्लेम में हम इसमें ऐड करेंगे चावल। एक गिलास चावल मिन के मैंने तकरीबन कह लें कि तीन से चार सौ ग्राम होते हैं, भिगो के रखे थे कोई बीस से पच्चीस मिनट पहले, तो इसको इसमें ऐड कर देंगे। प्यालियों को, बॉल को, चीज़ों से को अच्छे से साफ़ किया करें, कोई भी चीज़ ज़ाया नहीं होनी चाहिए। याद रखिएगा इसके अंदर आपने कोई गरम मसाला ये वो ऐड नहीं करना, ठीक है। ये चाइनीज़ डिश है तो इसलिए ये चीज़ें इसमें नॉर्मली नहीं जाती। चलें जी, ढक्कन रख देंगे, मीडियम फ्लेम के ऊपर इसको हम, अ, बॉयल करेंगे। ये लें जी, ये अल्हम्दुलिल्लाह डन हो चुके हैं और इस तरह से आपने इसको चेक कर लेना है। ये देखिए माशाल्लाह कलर कितना अच्छा है, इसको उतार लेंगे। और दूसरी तरफ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अब मेन Recipe यहाँ पे स्टार्ट होगी। खूबसूरत सी कढ़ाई में सिर्फ दो से तीन टेबलस्पून कुकिंग ऑयल लेंगे और यहाँ पे आपने दो अंडों को अच्छे से फेंट लेना है। उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे। यहाँ पे जिस चीज़ का आपने ख्याल रखना है वो ये कि आपने इसकी टिक्की नहीं बनने देनी, स्क्रैम्बल्ड एग हमने इसको बनाना है, ठीक है। तो इस तरह से चम्मच हिलाते जाना है, छोटे छोटे इसके पीसेस बन जाएंगे। अच्छी तरह से आपने इसको कुक करना है, कच्चा इसको आपने नहीं रखना। उसके बाद आपने इनको निकाल लेना है और इसी कढ़ाई के अंदर हम मज़ीद ये लें जी कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे। तकरीबन ये लें जी पाँच से छः टेबल स्पून और इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट वन टीस्पून ऐड करेंगे। अच्छे से इसको हम पकाएंगे ताकि शानदार सी खुशबू आ जाए, ठीक है। ये मेन फाइनल जो है पैन है हमारा, इसी में कंप्लीट यहाँ पे Recipe होगी। तो ये ले जी, इसमें मैं ऐड कर रहा हूँ गाजरें बड़ी कटी हुई, ये कटिंग बहुत मुझे खूबसूरत लगती है तो आप भी यही कटिंग किया करें। ये है शिमला मिर्च, दो दो तीन तीन टेबल स्पून ऐड कर देंगे। यहाँ पे कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, जो वेजिटेबल अवेलेबल है ऐड कर दे। और ये देखिए आलू जिनको हमने बहुत ही शानदार तरीके से इसका मेकअप किया हुआ और ये कलर कम्बिनेशन देखिए अभी माशाल्लाह से ठीक हो गया। चलें जी, सोया सॉस दो टेबल स्पून ऐड करेंगे। ये है हमारे पास चिली सॉस, ये भी दो टेबल स्पून ऐड करेंगे और एक से डेढ़ टेबल स्पून इसमें हम सिरका ऐड कर देंगे, वाइट सिरका जो होता है, वाइट विनेगर। और इसको हम थोड़ा सा पकाएंगे। अब इसकी थोड़ी सी सीजनिंग भी करेंगे, इसमें बहुत ही कम मसाले जाएंगे। तो इसमें जाएगा ये लें नमक वन टीस्पून से थोड़ा थोड़ा कम, क्योंकि सॉसेज में भी नमक था। हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे और ये है चिली फ्लेक्स हाफ टी स्पून, जाती नहीं लेकिन हम ऐड कर लेंगे, इससे थोड़ा सा स्पाइसी काम हो जाएगा, थोड़ा सा देसी तड़का लग जाएगा। चलें जी, अब हम इसको थोड़ा सा पकाएंगे। ये जो सॉसेस हैं इनको हम हल्का सा ड्राई करेंगे, हमें ये इतना लिक्विड फॉर्म में नहीं चाहिए। एक वेजिटेबल जो रह गई थी बंद गोभी, ये भी यहाँ पे ऐड कर लेंगे। स्टार्ट पे ऐड करें ना तो ये बहुत ज़्यादा घुल मिल सी जाती है, गल जाती है, बैठ जाती है, जो हमें नहीं चाहिए होती, ठीक है। चलें जी, इस स्टेज के ऊपर हम इसमें वो चावल जिनको हमने बॉयल किया था वो ऐड करेंगे, ठीक है। याद रखिएगा egg fried rice के अंदर हमें दम की ज़रूरत नहीं होती, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे बहुत हाई लेवल के जो मसाले और सॉसेस होते हैं हमने वो ऐड किए होते हैं, तो यहाँ पे वो चावलों को लगते ही चावलों के अंदर टेस्ट चला जाता है, ठीक है। आपने बस यहाँ पे हल्के हाथ से मिक्सिंग करनी होती है, ये देखें इस तरह से बिल्कुल तरीके से कि चावल टूटे नहीं। अब एक खूबसूरती के लिए हम चीज़ और ऐड करेंगे, वो है धनिया। धनिया ऐड करने से इसको बहुत ज़्यादा खूबसूरती मिलेगी और अच्छा सा एक फ्रेश सा आपको फ्लेवर भी मिलेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फाइनल लुक की तरफ चलते हैं तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखें जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें, नेमतें और बरकतें जो दूसरे माता खानों में। Chinese rice, potato fried rice और इसी तरह नूडल्स की रेसिपीज़ के लिए, स्पैगेटी की रेसिपीज़ के लिए, चाइनीज़ रेसिपीज़ के लिए, चिकन रेसिपीज़ के लिए, यमी एंड टेस्टी रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल के वीडियो सेक्शन में जाइए। दुआ में याद रखिए अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।